स्वागत है दोस्तों आप सभी का आज की इस नई वीडियो में आज हम पढ़ेंगे क्लास 12 की पॉलिटिकल साइंस का चैप्टर 4 न्यूस लेबस के कॉर्डिंग जिसका नाम है समकालीन विस और दक्षड एसिया तो इस चैप्टर के 2, 4, 6 मार्क्स के यान की जितने भी important question answer बनते हैं वो सभी के सभी हम आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं तो वीडियो around अब की 20 minute की मनेगी तो ध्यान से देखेगा तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं तो इस चैप्टर का दोस्तों सबसे पहला जो प्रश्ण है दो मार्क्स का वो देखिए आपकी स्क्रीन पे हैं क्या प्रश्ण देखे पड़ते हैं सार्क की क्यों ऐसफल हो गया यहनकि जो सार्क है इसकी ऐसफलता के कारण क्या है पहला पॉइंट आप लिखेंगे आपसी विवाद सार्क में समली जो देखेंगे इनके बीच में आपसी विवाद बना रहता है उधारन के लिए भारत और पाकिस्तान के बीच जो संगस बना रहता है मतवेद बना रहता है ये एक एहम कारण है सार्क की ऐसफलता का दूसरा point आप लिखेंगे आतंकवाद यह देश आपस में लड़ते रहते हैं यहां कि सार्क में समझे जो देश हैं वो आपस में लड़ते रहते हैं और जो भारत है देखिए एक्जामपल के तोर पे भारत जो है वो आरोप लगाता है कि पाकिस्तान और बांगलादेश भारत में आतंकवारी घटना को अंजाम देते हैं भारत जो वो यह आरूप लगाता कि पाकिस्तान और बांगलादेश जो भारत है उसमें आतंकवारी घटना को अंजाम देते हैं ये भी सार्क की एसफलता एक बड़ा कारण है ठीक है तिसरा पॉइंट है एकता की कमी सार्क देशों में सार्क की जो देश हैं उनमें आपसी व पीच में ठीक है तो ये तिन पॉइंट आप लेखेंगे सार्क की क्यों सार्क की एसफल हो गया इसके संबंद में ठीक है आपसी विवाद आतंकवाद और एकता की कमी ठीक है अगला प्रशन देखिए दोस्तों दो मार्क्स का है अगला प्रशन है ये चार्म भी पूछा ज जिसकी वज़े से पाकिस्तान में लोकतंत्र आता जाता रहा है यानि कि लोकतंत्र आता जाता रहता है से कौन सी कारण है ठीक है तो इसके mostly तीन कारण है जो कि आपको याद रखने है ठीक है तो देखे सबसे पहला कारण क्या है पाकिस्तान में जो पाकिस्तान है वहाँ पर स सेना, धरमगुरु और भू स्वामी अविजनों का समाजिक दबदबा है इसकी वज़े से यहां कई बार निर्वाचित सरकार को गिराकर सेनिक सासन कायम भी किया जा चुका है पाकिस्तान जो है वहाँ पे सेना, धरमगुरु भू स्वामी का अधिक दबदबा है ठीक है दू पॉइशना पॉइट, अमेरिका तथा अंने पस्षीमी देशों ने पाकिस्तान के साथ अपने स्वास्था को सादने के लिए सेनिक सासन को बढ़ावा दिया है इसकी वज़े से इनी तीन कारणों के वज़े से जो पाकिस्तान है वहां पे लोक्तन्त इस्था ही नहीं रह पाता है लोकतंतर आता जाता रहता है ठीक है तो यह question number complete हुआ आपको समझ में आ गया होगा बात करते हैं चप्टर के अगले प्रश्ण की दोस्तों अगला प्रश्ण जो हो बांगला देश से संबंदित है देखे क्या है कि बांगला देश में लोकतंतर का क्या रिकॉड रहा तो सबसे पहला point देखे है सन 1970 में बांगला देश में पहली वाद चुना हुए थे जिसमें सेख मुझीवु रह्मान ये देश के प्रधानमंत्री बने थे और उन्होंने खुद को वहां का राष्टपती गोसित कर दिया था और कुछ समय पस्चा थे इन्हें फांसी नहीं मतलब इन्हें जेल में डाल भी दिया गया था ठीक है जब सेख मुझी रह्मान को यहिया खान ने जेल में डलवा दिया ठीक है तो यहिया खान ने अपने सैनिक सासन में पाकिस्तानी सेना ने यहिया खान ने अपने सैनिक सासन के दौरान पाकिस्तानी जो सेना थी उसने ब आंदोलन का समर्थन दिया यानि भारत की जो सरकार है इसने पूरी नहीं यह पूरी नहीं है दोस्तों यहां पर पूर्वी लिखाया ठीक है तो पूर्वी जो पाकिस्तान था यानि जिसे आज बंगलादेश कहते हैं उसके लोगों के दोरह जो आंदोलन चलाया जा रहा था उसका समर्थन किया इसी समर्थन के चलते 1971 में भारत और पाकिस्तान के बीच बएच मतलब में पाकिस्तान था उसके बीच में युद्द स Dash गया और युद्द की समाथि के पश्चाथ जो पूरी पाकिस्तान था पूरी पाकिस्तान में जो पाकिस्तानी सेना थी उसने आत्मसमर्पन कर दिया और जो पूरी पाकिस्तान था वो एक स्वतंत राष्ट बना जिसे कहा गया बांगलादेश ठीक है और बांगलादेश निर्मान के पश्चा थी उसने अपने आपका एक खुद सम्मिधान बन जनरल यहिया खान के बार में बताएंगे और फिर भारत का पाकिस्तान की जो सेना उसके बीच में यूद और एक संविधान बन के लोकतंत्र की इस्थापना होगी ठीक है अब आपको समझ में आ गया होगा अब देखिए यह जो question number four था sorry three था बंगलादेश में लोकतंत्र का क संबन दित अगला है हमारा такая श्री लंका से संबन ये six marks फर स्क्ष में पूचा जा सकता है लेकिन आप चार कमने लिखा है देखिए क्या धिज स्री लंका में जाती है संगल्स पर चर्चा कीजिए यानि स्री लंका में जाती है संगल्स चला था उसके बारे में आपको बताना है ठीक है तो सबस्क्राइब आपको यह पता होना चीए कि स्री लंका में जो सिंगली वहां के मून लिवासी थे वहीं जो स्री लंका के उत्तर और तमिले कोई साथ समान व्यभार करने वाले पार्टे की सरकार बनी इसकी विज़े से जो सिंगली समूत हुआ के जो मूल लिवासी से स्रिलंका के वो काफी नाराज हुए फिर वहीं उन्निस सो क्यावन के जब चुना हुए तो वहाँ पे स्रिलंकाई फ्रीडम पार्टे की सरकार बनी और सुलेमान भंडार नाइके ने सरकार के बागडोट समाली और यह जो पार्टी थी वो काफी कट्रपंति पार्टी थी इसी ने तमिलों को भगाने के लिए बहुत कदम उठाए किसने स्रिलंकाई फ्रीडम पार्टी के सुलेमान भंडार नाइके ने कौन-कौ तामीलों का नींतर्ण हुआ करता था उसका राष्टरी करंड कर दिया जिसकी वज़य से तमीलों का रेजगार पूरी तरीके से चिन गया तीसरा पॉइंट है तमीलों का विदेसी आवास प्रमाण पत्र को नवीनी करण करने से मना कर दिया यांकि विदेसी आवास प्रमाण पत्र जो होता है उसको नवीनी करण करने से जो स्रीलंका की सरकार्ती उसने मना कर दिया प्रमाण पत्र नागरिक्ता एवं नई राज की मांगों को स्री लंका फ्रीडम पार्टी ने ऐस्विकार कर दिया जब इतना सब कुछ हो गया उसके बाद तमीलों ने अपने हक के लिए लड़ाई का जो जरिया था उसको और तेजी से स्टार्ट किया देखें 1978 में तमीलों ने अपने अधिकारों की मांग के लिए लिटे किसका निर्माण किया लिटे यानि की लिब्रेशन टाइगर्स ओफ तमील इलम की इस्तापना की ठीक है लेकिन ये ज़्यादा सफ़ल नहीं हो पाया और जल्दी ही इसे आतंगवारी संक्ठन गोसित कर द होता हुआ कि स्रीलंका का विवाजन नहीं होगा और स्रीलंका के उत्री पूर्वी भागों को मिला कर एक विधान सवा बनाई जाएगी ठीक है और फिर लास्ट में दो पॉइंट बचेंगे दोस्तों देखे क्या है कि 1987 में भारत ने अपनी सांती सेना स्रीलंका में भीजी 1987 में भारत ने अपनी सांती सेना थी वो स्रीलंका में भीजी लेकिन वहाँ पे एसपल रही और 1989 में उसे वापस बुला लिया गया उसके बाद यूरोपिया संग के कहने पर किसके कहने पर यूरोपिया संग के कहने पर फिनलेंड डेन्मार्क और स्वीडन तथा नार्वे यहां के प्रतिनिदियों ने स्रीलंका में उपस्ते दोनों जातियों की बीच सांती बनाए रखने की कोशिस की और यह जातिय संगर्स आज भी कहीं न कहीं स्रीलंका में पनपता हुआ हमें देखने को मिलता है ठीक है तो यह था दोस्तों स्रीलंका में जातिय संगर्स किस तरह से था उसके बारे में चर्चा कीजिए ठीक है तो I hope आपको समझ में आया होगा पहले आपको क्या बताना है सिलंका में कौन मूर लिवासी है उसके बारे में ठीक है फिर पार्टी के बारे में आपको बताना है कौन-कौन से चार कदम उठाए उनको भगाने के लिए ठीक उच्छा गया है भारत और पाकिस्तान के संबंद तो यहां पे आपको भारत और पाकिस्तान के अच्छे संबंद भी बताने हैं और खराब संबंद भी बताने हैं ठीक है तो देखिए सबसे पहले हम बात करेंगे भारत और पाकिस्तान के बीच मतभेड के क्या कारान है सबसे जम्मू कस्मीर प्रांत मन गया यहनकि पाकिस्तान का जब भारत था इसका जब विवाजन हुआ और जो पाकिस्तान था वो अलग हो गया तो पाकिस्तान से जो कस्मीर निकला 1948 के यूद के प्चाथ कस्मीर के दो हिस्से हो गए 實ा के प्किस्तान के बीच फिर से यूद हुआ फिर से यूद हुआ योद जो था दो देस जो संकट आया था संबंदी था ठीक है फिर है उन्नीस सो अठानवे में भारत ने पोकरण में पर्माणू परिक्षण किया वहीं कोछ दिनों के पस्चाथ पाकिस्तान ने भी कर लिए इसकी बज़े से दोनों के पास पर्माणू हतियार हो गए ठीक फिर है भारत और पाकिस्तान के बीच सिंद नरी जलवटवारे को लेकर विवाद बना रहता है जिसे योईनों की मुदद से सुल्जा लिया गया था ठीक है कक्ष के रन में कक्ष के रन में जो कि जो सरकरिक सीमा है इस सीमा रेका को लेकर दोनों देशों के बीच में मतवेद बने रहते हैं तो यह कुछ चार-पांच की दिसा में इनोंने कई करम उठाएं ठीक है जैसे सबसे पहला करम भाद और पाकिसान के अच्छे समद्ध में सबसे पहले करम है लाहोर बस सेवा अटल विहारी वाजपई के नेत्रतों में जब उनकी सरकार्ती उस दोरान 1999 में दोनों देशों के बीच लाहोर बस सेवा की परन्तू उसी साल कारगिल युद्ध होने की वजए से इसे समाप्त करना पड़ा था ठीक है अगला पॉइंट देखिए अगला है क्रिकेट टीम का दोरा दूसरा पॉइंट कहा हमारा क्रिकेट टीम का दोरा सन 2004 में भारत पाकिस्तान के बीच एक क्रिकेट सरंकला का आयो परिजन किया गया और सरंकला पहली और अंत्यम थी इसके बाद कभी भारत फी्ट टीम पाकिस्तान खेलने नहीं गई division अक्रिया और पहली और अंदिम जो स्नेकला थी इसमें भारतिय क्रिकेट टेम का काफी अच्छा प्रशन रहात आपम जीत भी हासल की थे तीसरा पॉइंट है साफटा पर स्टाक्छर दोनों देशों ने भारत और पाकिस्तान ने अपनी अर्थविष्टा को मजबूत बनाने के लिए 2004 में साफटा पर स्टाक्छर किये थे अगला पॉइंट है और आखरी पॉइंट है सीमेंट पर आयात सुल्क समाप्त कर दिया पाकिस्तान से जो भारत में सीमेंट आता था उस पे आयात सुल्क लगाते थे लेकिन अपने संबंदों को सुधानने के लिए सामय कदम उठाते हुए भारत ने पाकिस्तान से आने व वो आपको समझ में आये होंगे अच्छे संबंद कौन-कौन से है वो भी आपको समझ में आ गए होंगे ठीक है? तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अगले प्रश्ण की तरफ अगला है दोस्तों बांगलादेश से संबंदेश भारत था बांगलादेश के बीच संबन्दों का वर्णन कीजिए यनकी भारत और बांगलादेश के बीच में मतवेर के क्या कारण है ठीक है कौन-कौन संबन सुधाने की रिसा में कौन-कौन से कड़म उठाएगे उसके वारे में आपको बताना है तो सबसे पहला point देखे सबसे पहले हम देखेंगे भारत था बांगलादेश के बीच मतवेर के क्या मुद्दे है तो मतवेर के मुद्दों में सबसे पहला मुद्दा है नदी जलबटवारा भारत में गंगा नदी पर सन 1960 में एक फरक्पावान बनाये गया था इसकी विज़े से बांगलादेश का ऐसा कहना है कि उन्ह सुरक्षित एवं परियाप्त मात्रा में जल उपलब्द नहीं हो पाता है इसको लेकर भारता से बांगलादेश के वीच में विवाद है वहीं तिस्ता नदी वी विवाद का एक कारण है बांगलादेश जो है वो तिस्ता नदी से 25% जल की मांग करता है यदि भारत ने इस मांग को मान लिया तो बंगाल के जो पस्चिम बंगाल है इसके कई छेत्रों में सूखे की संबाबना बढ़ जाएगी इसलिए अभी तक के कर दोनों के वीची में विवाद बना रहता है ठीक है अगला पॉइंट है सीमा पार से घुस पैट देखें 1971 के दोरान बांगलादेश से घुस पैट होने के कारण असम बंगाल जैसे राज्यों की संस्कृती बहुत अधिक मातरा में प्रभावित हुई है यहां के मूरी न बंगलादेश का कुछ संगठन मतलब बंगलादेश में कुछ ऐसे संगठन है जो भारत में आतंकवादी घटना को अंजाम देते हैं उधारन के लिए लश्करे तैवा जमाल उल दावा यह सभी भारत में कई आतंकवादी घटना को अंजाम दे चुके और अंजाम दे भी तो इन घटनाओं को लेकर भी आतंगवारी घटनाओं को लेकर भी भारत और बंगलादेश के बीच में जो मतवेद के कारण है यह बने हुए एक लास्ट पॉइंट बचता है अवेदी तसकरी बंगलादेश से कई परकार के नसीली पदार्थ जैसे ड्रक्स या आदी नसीली पदात अवेद रूप से भारत में तसकरी की जाते है बंगलादेश से कई परकार के नसीली पदार्थ जैसे ड्रक्स हो गया घंजव अगयरा यह बहुत अधिक मातरा में भारत में लाए जाते हैं ठीक है तो यह मतलब की अगला पॉइंट था अवेद तसकरी के बारे में तो भारत असा बंगलादेश के वीचे मतवेद के क्या मुद्दे है नदी जलबटवारे को लेकर जिसमें आप गंगा नदी पर फरकावान के बारे में बताएंगे तिस्ता नदी के बारे में बताएंगे सीमा पासे गुस्पैट बंगलादेशी आतंकवारी शीविर और अ चलो की नीती का हिस्सा है जो भारत के द्वारा जो पूरब की ओर चलो की नीती अपनाई है उसका हिस्सा है इस नीती के अंतरगत यह म्यामार के जरिये दक्षेट पूर्व एसिया से अपने संबंदों को सुधारने की बात कहता है दूसरा पॉइंट भारत और बंगलादे कब 2008 में जो सेख हसीन है जो कि बंगला देश की प्रधान मंतरी थी इन्होंने कुर्स्य संभाली तथा भारत को यह आस्वासन दिया कि बंगला देश में इस्थित जितने भी आतंकवारी स्रीवेरे उन्हें यह नश्ट करेंगी और आतंकवारी गतिविदियों को खतम करेंग फोर्थ पॉइंट है संद 2014 में भारतिय प्रधान मंतरी ने बंगला देश को आर्थिक साहता प्रधान करते हुए कहा कि हम आपको लगवग 20 अरब डॉलर देने का वारा करते हैं जिससे आप अपना आर्थिक विकास कर पाएंगे ठीक है तो भारत और बंगला देश के इसके जितने भी important question हो सकते थे most important question जिनकी exam में आनकी probability बहुत ज्यादा है ठीक है तो I hope दोस्तों कि आज की ये वीडियो आपको अच्छे लेगी होगी अगर वीडियो अच्छे लेगी हो आपको question सभी समझ में आगे हो तो वीडियो को like करना इस वीडियो को अपने दोस्तो के साथ जादा से जादा जरूर share करीजेगा हम मिलेंगे दोस्तों अगली वीडियो में अगले चेप्टर के mcqs question answer की वीडियो के साथ तब तक के लिए आप पढ़ते रहें अपना ख्याल रखिए धन्दिवाद जैहित वंदे मात्रम